हालो फ्रेंट्स वैलकम बैक टो माई चैनल और आज ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन में बहुत ज्यादा खून की कमी रहती है आईरन की डेफिशेंसी उन में होती है तो ये आजकल लोगों में खून की कमी होना कोई बड़ी बात नहीं है आजकल ये बहुत नॉर्म मारिया है जो आपको लग सकती है जैसे बालों का जड़ना है आखों का कमजोर होना चहरे पर जुरियां आ जाना चहरे पर रौनक खतम हो जाना दिमागी कमजोरी जैसे या दाश का कमजोर हो जाना इस्मरण सकती का कमजोर हो जाना और सिर दर्द छाती में दर्द दिल की ध दूरी फेल होना जैसे बड़ी बीमारियों से आप ग्रसित हो सकते हैं यह सारी बीमारियां सिर्फ और शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी होने के कारण हो सकती हैं पर आज मैं आपके लिए आइरन की कमी को दूर करने का सबसे सस्ता और आसान तरीका लेकर आई हूँ जिससे अग मिलाओं में कमी सबसे ज़्यादा पाई जाती है पर उपाए भी उनी के ही हाथ में है हां जी बिलकुल आपने ठीक सुना कि उपाए हमारी ही हाथ में है तो पहले में आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगे कि आपने देखा होगा पुराने समय में लोही की कड़ाई आदी बर बरतनों की जगा स्टील के अलमूनियम के नॉनिस्टिक बरतनों ने ले ली और अब भारत में आईरेन की कमी आम बात लगने लगी है पर अगर आप फ्री में ही अपने घर में पूरा दिन काम करती ग्रेणियों की आईरेन की कमी को पूरा करना चाहते हैं या यदि आप खाने में आयरेन की मातरा बढ़ जाती है। तो अगर आप लोघ की कळाई में जो भी खाना बनाती है। क्रिस्पी बनाता है। JULY पकता है आपकी ग्यास कम लगती है लोह बहुत जल्दी गरम रहता है हो जाता है और उसके अंदर जो खाना है वो जल्दी पकता है क्रिस्प हो जाता है तो बहुत सारे बैनिफिट्स हैं लोहे के बरतनों को इस्तमाल करने के और सबसे बड़ा बैनिफिट यह है कि जैसे जिस कि सारी हरी सबजियों में आईरन होता है, यदि हरी सबजियां लोही की कड़ाई में बनाए जाए तो और जो उसके लोहो तत्व हैं, वो और बढ़ जाएंगे, तो अगर आपको हीमोगलोबिन की कमी हैं, तो जल्दी अपने घर में लोही की कड़ाई या लोही का बरतन लेकिया हैं, उसमें खाना बनाए और आपने शरीर की हीमोगलोबिन की कमी को पूरा कर लें, क्या आप जानते हैं शरीर में हीमोगलोबिन की मात्रा उम्रे के हिसाब स अलग अलग होती है पुरूशों में 14 से 17 ग्राम और लेडिस में 12 से 16 ग्राम डेसलीटर की मात्रा होने चाहिए इससे उपर हमें आइरन नहीं लेना चाहिए वरना ब्लड कैंसर का खत्रा हो सकता है लेकिन इससे नीचे अगर आपका हीमोग्लोबिंग रहता है तो आप समझ ल लग्रतनों में खाना बनाना आज से ही शुरू करें अपने पुरानी लोही की कडाई को यूज करना आज से ही शुरू करें तो अगर मेरी वीडियो यह इंफोरमेशन अच्छी लगी है तो प्लीज और प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं занимair करेंगा और प्लीज कमेंट करें, कमेंट करके मुझे मोटिवेट करें, जिससे कि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बना सकूँ, और बेला आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा, ओके बाबाई, टेक केर फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई वीडियो क प्रेसादा.